नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके पने चैनल में मैं हूँ आपकी वही अंजली मौबत यूँ ही किसी से हुआ नहीं करते अपना वजूद भूलाना पड़ता है किसी को अपना बनाने के लिए यहां आपने सही सुना हम आज के डिली राशी फलकी बात कर रहे हैं आज की दिन जिनका बर्थ्टे है या फिर मारी जनवर्सरी है उनको मेरी और से ठेर सारे गुद विशुस और भदाई हो तो चलिए अब शुरू करते हैं किसी से इर्शा या किसी की होड मत करो सिर्व अपनी मंजिल तक पहुँचने वाले रास्ते पर चलते रहो अब यह आप पर डिपेंड करता है कि आपकी चलने की रफ्तार कितनी है अगर आपको लगे कि आप अकेले क्या कर सकते हो तो सिर्व उठा कर उस सूरज को देख लेना जो सारी दुनिया में रौशनी करता है अगर आप दुनिया को बदलना चाहते हो तो अभी से खुद को बदलना शुरू कर दो जब आप पूरे बदल पाओगे खुद को तब तक ये दुनिया बदल चुकी होगी गरीबी और समरिद्धी दोनों हमारे दिमाग के विचारों का परिनाम है हमारे पसंद का हर काम हम बड़ी असानी से कर लेते हैं सोचने की बात तो ये है कि दूसरे कामों में ऐसा क्यूँ नहीं होता जो मुची उडान के होसले बना लेते हैं वो कभी आसमा की दूरी के बारे में नहीं सोचते अपनी कलपना को अपनी जिंदगी का मार के दर्शक बनाए अपनी अतीत को नहीं टाइम वेस्ट मत करो कि क्या करना है वन्ना आप से पहले टाइम सोच लेगा कि आपका क्या करना है अगर तुम उस वक्त मुस्कुना सकते हो जब तुम बूरी तरह टोड़ चुके हो तो मेरे यकीन कर लो कि दुनिया में कभी कोई तुम्हें तोड़ नहीं सकता आम इस जिंदगी में भले ही कितनी बार हारना पड़े पर जिंदगी से कभी नहीं हारना चाहिए मनजिल के Лंबے रासों से डरने वालों सुनो, हजारों मील के सफर की शिरवाद भी एक छोटे से करम से होती है आपका भविष्य उससे बनता है जो आप आज करते हैं उससे नहीं जो आप कल करने वाले हैं चाहे हजार बार नाकामियाबी मिले कठिन महनत और सची लगन से काम करोगे तो एक दिन सफलता जरूर मिलेगी कोशिश करने की हिम्मत नहीं होना एक नजर से यही आपकी सबसे बड़ी विफलता है अतीद की गुलाम नहीं बलके फ्यूचर के निर्माता यानकी क्रेटर वनो हमेशा लक्ष को नजर में रखने वाले लोग ही सक्सेस होते हैं क्योंकि उन्हें पता होता है कि कहां जाना है गुड रिजल्ट देखना चाहते हो तो अब इसे गुड फील करना शुरू करो सपने देखने और उन्हें पूरा करने में कभी उम्र बीच में नहीं आती आप जब चाहो काम स्टार्ट कर सकते हो सबसे पहले में आपको बदा दूगे अजाब के लिए शुब रंग रहने वाला है गुलाबी और शुब आंक रहने वाला है चार अजाब को काम के मामलों में कोई पुरिसकार से नवाजा जा सकता है आपके टीम प्रेश्चन में सुधार के लिए सुझाब देने के लिए आपके पास आ सकते है जिन सपलता दायक साबित हो सकता है उन्ते के लिए जो है नए अफसर दिखाई दे रहे है बलकि इन्हें अपनाने से जिजग बिलकुल भी मन कीजेगा अपनी योगिता पर शेक मत करें आप में वो सबी गुण है तो आपको सफल होने के लिए चाहिए तो इसलिए जो हैं आपको आगे बढ़ना रहना चाहिए साथ इसाथ में आज राशी स्वामी बुद्का राशी में ही सित्थोना आपको हर परिसित्यों में आसानी से जूजने की शक्ती दे रहा है दूसरों से मदद लेने की विख्षा अपनी कारे प्रणानी पर भरुसा रखे और अपनी क्षमताओं का भरपूर रूप से उसका प्योग करे इसके साथ ही सभी सिम्मेदारियां आपने उपर लेने की बजाए उन्हें बांटिए अगर आप ऐसा करेंगे तो आपके लिए आसानी होगे क्योंकि काम की अधिकता का असर आपके स्वास्ते पर पढ़ता हुआ दिखेगा साथ ही दिखावे की प्रवृत्ती की कारण बीना सोची संजे फिजूल खर्ची बिलकुल भी मत कीजेगा अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले समय में आपको इसके लिए मुसीवत जो है वो जहिलनी पढ़ सकती है अज आप कुछ कामों में फ्री लांसिंग की कोशिश कर सकते हैं आपके पास बहतर आय अरजित करने के लिए अवश्य ज्यान है दिन आप के लिए विशीष सफलता वाला और विश्वास मिलने वाला हो सकता है किसी मामले में लोग आपके सलह ले सकते हैं समाजिक मेल जोल में दिन बीच सकता है वे विसाय में नए अफसर मिल पाएंगे आपको और अपने से जादा अनुभवे लोगों की सलह जरूर लीजेगा क्योंकि वो एक्सपर्ट हैं इस चीज़ में कोई भी फैसा अरने से पहले आपको सोच विचार भी करना है उनिती और तरक्की के योग भी नज़र आ रहे हैं धनलाब की अफसर जो हैं भरपूर मातर में आज आपको देखने को मिल सकते हैं परिस्थिती वश्यकारों में आ रहे हैं दिक्तों में आज कुछ रहत मिलने के योग नज़र आ रहे हैं कोई पॉलिसी आदी मैच्योर होने के कारण धन्स रिलेटिट को योग जनाएं भी बना सकते हैं घर में मज़र्गों का आशिरवाद अवश्य लीजेगा अपने विवहार पर आज आपको कंट्रोल करना होगा क्योंकि आपका भाई बहन या किसी नज़दे की मित्र से किसी प्रकार का जो जगड़ा हो सकता है किसी भी बात पर ज़्यादा अड़ जाने से कुछ फैसले भी उलत सकते हैं इसलिए ज़्यादा जिद्दे मत बनिएगा दूसरों की सलाह भी ज़रूर लें क्योंकि हर कोई अपने अपने टेस्ट से एक्सपर्ट होता है इसलिए हर किसी का टेस्ट भी जानिये कि उनको पता अप लगे कि आपका क्या है उनका क्या है तो इससे आपको ज़र फैसला लेने में काफी असानी रहेगी साथजान में अगर आज आज आप photographed करना चाहते हैं तो आज इंवेस्ट तब ही कीजिगा अगर आप उसे long term के लिए इंवेस्ट करना चाहते हैं short term के लिए इंवेस्ट करेंगे तो जादा मुनाफा नहीं हो सकता धन की हाने भी नजलर आ रही है इसलिए long term solution आपके लिए better रहेगा वही business की बात करें तो business कह रहा है कि दिन की शुरुआत में ही अपने important कारे को आज निपटा लें की कोशिश करें तो ज़्यादा better रहेगा इसे जहें शाम के वक्त में आपको काफी समय extra मिल जाएगा दुपहर के बाद में विसाई का गतिविदियां कुछ धीमी होती भी नज़र आएंगी इसलिए पहले ही काम निपटा ले तो better है सरकारी कामों में किसी प्रकार की रुकावटें आ सकती है जो लोग कोर्ट के चैरी से related काम करते हैं उनके लिए फादयमन साबित हो सकता है और जो लोग लकड़ी या फिर आप लोहे का काम करते हैं उनको अलज़ादा मुनाफ़ा देखने को मिल सकता है साथी में नए अफसर आपको करियर में मिलते नज़र आएंगी जो लोग जोव ढून रहे हैं उनको जो है जो मिल सकती है रोज़गार मिल सकता है उनती और तरक्की के योग नज़र आ रहे हैं अधिकारे आपकी अनकूल रहेंगी सारा का सारा काम जो है आप बड़ी असानी से पूरा कर पाएंगे वेबसाइट स्थल पर आपके द्वारा की गई महनत के परिणाम आज आपको हासिल होने वाले हैं लेकिन किसी अधीनस्त करमचारे की वज़ज़ से किसी काम में आज आपको नुकसान भी हो सकता है इसलिए आज बहतर होगा कि आज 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 जो इंपॉजन काम करने वाले हैं उसको जह अपनी निगरानी में अपनी देखरक में करिये तो ज़्यादा बेटर रिजल्ट देखनी को मिल सकते हैं आज अपनी आत्मे विश्वास में कमी मत ताने दीजेगा और साथ ही में जो हैं अपनी योगेता पर फूगर नरूप से विश्वास रखेगा तो बहुत ही अच्छा रहेगा साथ ही में आज जो स्टूरंस हैं स्टूरंस के लिए दिन मिला जोना साबित हो सकता है और हां इलेक्ट्रोनिक्स इंजीनिरियों के लिए आज अधिक अनकूलता हो सकती है आज जो है मित्र भी आपके जो है बिजनस में बहुत ही जादा और एक एहम भूमी का निभाते हुए नजर आएंगे जो कि भविष्य में आपके लिए काफी लाबदाइक साबित हो सकता है आगे बढ़ते और बात करते हैं आज की लव लाइफ के बारे में तो आज की लव लाइफ कहती है कि जीवन साथी के साथ विवहार जो है समेदन शील्ड रखिएगा आपके यसे बात से उनके अहम को चोट लग सकती है प्रिये जनों के साथ आज अच्छा समय बिताने का मौका भरपूर मातरा में मिल सकता है किसे नए व्यक्ते से मिलने के भी योग आज आज आपको नजर आएंगे आज रिष्टों में थोड़ी निराशा भी करी लोगों को हाथ लग सकती है खुद के लिए समय निकालना बहुत जरूरी है तब ही आज आज आप अपने पाणने के लिए समय निकाल पाएंगे जो लोग नए रिष्टे की खोच कर रहे हैं उनको अभी टाइम लग सकता है लेकिन चिंता मत कीजिए बहुत ही एक दो महिने में आपको जहें आपका रिष्टा मिल जाएगा साथ में जो girlfriend boyfriend है उनकी जो समन है आपस में काफी मजबूत होते नजर आएंगे प्रेम समन्दों में नजदीकियां बढ़ेंगी कोई घूमने फिननी का प्लान भी बन सकता है जीवन साथी के साथ स्वास्ते का ध्यान रखना होगा बस आपको आगे पर तुर बात करते हैं वही स्वास्ते के बारे में तो काम के बीच-बीच में अराम भी लेते रहेगा वाना सिर्दर जैसी माइग्रेन जैसी पेन आपको हो सकती है इसलिए जो हैं अराम भी करना आपके लिए बेहद इंपॉर्टन्ट है वहीं आज कोई पुराने विमारी भी आपको परिशानी में डाल सकती है इसके साथ ही जो लोग पुराने रोगों से पेड़ी थे उनको बहुत जल्दी राहत मिलने वाली है आज के दिन जो है आपको राहत महसूस होती नजर आएगे बाकी स्वास्ता में सुधार जो सभी के हो रहे हैं बसे आपको थोड़ी सावधानी और परहेज़ी बरतना होगा इसके साथ ही आठकान और कभी-कभी अणिरने जैसे सित्या महसूस कर पाएंगे यानि यह ऐसे सित्या जिसमें आप फैसला लेने में डावा डोल हो सकते हैं योगा और विव्याम करना आपकी सित्या के लिए काफी फायदमन सावित हो सकता है तो आज आपको जो है अपनी घर में जो है आज कोई पोधा लगाना चाहिए या फिर आपको उत्तर पूर्व की और मुकह करके रात को सुना चाहिए और अगर आप तुलसी के पत्ते जो है आज पानी में डाल कर पीते हैं तो बहुत ही अच्छा सेथ के लिए रहेगा और पॉजिटिविटी भी बनी रहेगे साथ ही में अगर आप दान पुनने वगएरा करना चाहते हैं तो राशन का समान जो है खाने पीने का वो बांटेगा और गुपत रूप से बाटेगा तो बहुत ही बढ़िया रहेगा आपके लिए तो दोस्तो अगर आपको वीडियो ची लगी हो तो लाइक करें शर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलेगा धन्यवाद